नमस्कार राज की बात में आपका स्वागत है एक कहावत है पुरानी कि खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे वही इस्थिति अब ममता बनर जी के लिए हो गई है उन्होंने कई सभाव में कहा कि क्या उन्हें किंद्र से पैसे की मांग के लिए परधान मंत्री का पकड़ना पड़ेगा उनके पाउच चुने पड़ेगे क्योंकि ऐसे तो पहले भी उन्होंने पाउच चुने की कोशिश की पिछली बार जब पिये मोदी के साथ उनकी बैठक होई थी लगभग 45 मिए तक बैठक चली जब दिल्ली में परधान मंत्री नरेंद्र मोदी और ममता बनर जी के बीच मुलाकात होई थी उस समय उस समय भी ममता बनर जी ने यही बात बोली कि किंद्र सरकार पश्चिम बंगाल को फंड दे और ये फंड एक लाक 968 करोड रूपे का था 18 योजनाओं की लिस्ट ममता बनर जी ने पिये मोदी को सौपी थी उस समय भी इस बैठक के दौरान उन्होंने सारी मन्नते गुहार जो भी करना था पिये मोदी के सामने लगाई लेकिन पिये मोदी ने एक ही बात कहा कि जब तक किंद्रिये योजनाओं के पैसे का सही स्तेमाल पश्चिम बंगाल में नहीं होगा तब तक भरस्टाचार के ल लोगों को बंदरबाट करने के लिए फंड नहीं दिया जा सकता ममता बनर जी दिल्ली से वैरंग वापस लोटी थी और अब पश्चिम बंगाल में अलग-अलग सभाव में घूम-घूम कर वो कह रही हैं कि प्रधानमंती नरेंद्र मोदी पैसे नहीं दे रहे हैं केंद्र से फंड नहीं आ रहा है जिसके कारण PM आवास योजना के तहत 50 लाख मकान बनाने के अप्लिकेशन पेंडिंग पड़े हुए हैं मनरेगा के मज़़ूरों का पेमिंट नहीं दिया जा सका है क्योंकि मनरेगा के तहत पिछले कुछ समय से 6,000 कड़ोर रुपया केंद्र सरकार जारी नहीं कर पाई है PM आवास योजना के तहट 9000 कड़ों रुपया किंद्र का फंड पशिम बंगाल को नहीं मिल पा रहा है और ऐसे ऐसे 18 योजनाएं चाहे समगर शिक्षा विकास योजना हो, मिड़े मिल स्कीम हो या फिर सरकार के दूसरी योजनाएं हैं उन सारी उजनाओं में सम मिला कर अगर देखा जाए तो एक लाक 968 कड़ों रुपया किंद्र सरकार को रिलीज करना चाहिए पशिम बंगाल के लिए लेकिन किंद्र सरकार वो पैसे नहीं दे रही है पिछले दिनों जब ममता बनर जी और किंद्री ग्रीह मंत्री अमिश्रा के मुलाकात होई थी तो उस समय भी ममता बनर जी नहीं ये मुद्दा उठाया था उन्होंने कहा था किंद्र सरकार पशिम बंगाल के तरफ कम से कम सामान सौफ्ट नेचर के साथ अब काम करे केंद्र सरकार जो पैसे बकाए हैं पशिम बंगाल सरकार के जो केंद्र के तरफ डिव है उन पैसों को रिलीज करे क्योंकि यहां पर विकास का काम बाधित हो रहा है लेकिन केंद्रिय ग्रिह मंत्री अमिसा ने भी उस छोटी सी मुलाकात के दोरान ममता बनरजी से एक ही सवाल किया कि पशिम बंगाल में जिस तरीके से ब्रस्ताचार के नए नए मामले आ रहे हैं उन मामलों के बाद यह बिश्वास करना बहुत मुश्किल है कि केंद्र सरकार के फंड का सही उपयोग हो पीम आवास योजना के तहट घर बनाये जाते हैं लेकिन वो घर बने बनाये लोगों का टीम सी के नेताओं का उनके ही लोगों के घर को जो बना हुआ है उसी पर आगे अप्लिकेशन दे के पंचायत अस्तर से एप्रूब करवा के और उसके उपर पैसे निकाले जा रहे है उन्होंने ममता बनर जी को आइना दिखाने के लिए कई रिकॉर्ड दिये थे क्योंकि पश्चिम बंगाल में पीम आवास योजना के तहट जो घर बनाये जा रहे हैं उसमें अनियमित्ता की बास सामने आये थी कई रिपोर्ट अखवारों में भी मिले और फोटो भी सेयर किया गया कि ये देखिए ये दो मंजिला मकान पीम आवास योजना के तहट बनाये गया है और ये जो पहले से बने-बने मकान है जिसमें टाइल्स और मालवर्स लगे हुए है ये जिला पंचायत समीती के परमु सी का नेता है ऐसे जब अखवारों में कई रिपोर्ट सामने आये तो उसके बाद केंदर सरकार ने एक्शन लेना सुरू किया केंदर की एक टीम पश्चिम बंगाल में इन पीम आवास योजना के तहट जो अन्यमित्ता फ्रजी वाड़ा हो रहा है उसके लिए अलग अलग जगा पर मुआयना की और सारे लिस्ट निकाल कर उसमें से छटनी सुरू किया गया इसमें से करीब करीब 40,000 ऐसे मामले मिले जो फरजी थे 40,000 घर ऐसे बनाये गये जो वास्ता में पीम आवास योजना के तहत नहीं बनाये गये बलकि पहले से ही बने थे और वो टीम सी के नेताओं के थे और उसके उपर पीम आवास योजना का पैसा निकाला गया था इसके बाद केंदर सरकार ने अस्ट्रिक्ट एक्षन लिया और फिर पैसे देना बंद कर दिया गया क्योंकि पिछले चार महीने पहले 832 कड़ों रुपे पीम आवास योजना के तहत पश्चि ब्लॉक अस्तर के और जिला अस्तर के नेता हैं और उनका घर बना बनाया है जिसके खातों में पैसा भेज दिया गया 1,88,000 के करीब यानि की 1,88,000 रुपया एक आदमी को दिया गया तो ऐसे में करोणों रुपे की घपले बाजी सामने आए केंद्रियेट टीम ने पूरी रिपोर्ट सौपी उसके बाद केंद्र सरकार ने एक निर्देश जारी किया पीएम आवास योजना के तहट वो निर्देश कड़ाई से लागू किया जाना है अगर उसके आधार पर PM आवास योजना का अवंटन नहीं किया जाता है तो पैसे नहीं दिये जाएगे इस निर्देश में साब तोर पर कहा गया था कि जो PM आवास योजना के लाभारती हैं जिनको घर मकान बनाना है वो पंचायत के अस्तर पर उनके नाम के अनुशनशा नहीं की जाएगी यानि की पंचायत में जो पंचायत परमुक होता है अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम होता है या उन लोगों को इसके नाम के अनुशनशा करने की अनुमती नहीं हैं वो लोग नाम लिख कर देते हैं और वो फिर कमिशन खाते हैं और उन लोगों से कमिशन खाते ह जिसके मकान पहले से बने हुए होते हैं इसके लिए जो लिस्ट तयार की जाएगी उसका अनमोदन ग्राम सभा के अस्तर पर होगा क्योंकि पंचायत प्रमुक्त एक ही होगा ग्राम सभा में वहाँ पर जितने वोटर ग्राम के अंदर होते हैं वो सारे ग्राम सभा के सदस होते हैं अगर उस बैठक के दोरान सब का नाम पढ़ा जाएगा तो वैसे इस्थिती में सब को पता होगा कि किसको मिल रहा है और किसको गलत तरीके से मिल रहा है किसको मिलने की जरूरत है वो नाम final होगा और उसमें जिन नामों के कटाउती करने की जिसे हटाने की अनुमती ग्राम जिला अस्तरिय कमीटी के पास जाएगी वो जिला अस्तरिय कमीटी में जिला पंचायत प्रमुक यानि जिला परिसद का जो अध्यक्ष होगा वो भी होगा डियम होंगे यानि जिला अधिकारी होंगे एडियम भी होंगे और करमा अध्यक्ष भी होंगे यानि कि ये सारे ल खुद जाकर देखा जाएगा उनके घर को मकान को और उसके जरूरतों को उसके बाद जो लिस्ट फाइनल होगा उस लिस्ट को अपलोड किया जाएगा और फिर उसके क्वेरी आएगे कि भई ये नाम जो दिया गया है ये सही है कि नहीं लोग अगर इस पर आपत्ति नहीं ज अनुसंसा कर सकते हैं कि नसरकार डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर के तहट वो पैसे उन लोगों के खातों में डाल देगी लेकिन ये घपलेबा जी अब नहीं चलेगी इसलिए ममता बनर जी परिशान है क्योंकि उनके अधिकार में कुछ नहीं है और वो इसका फायदा च घर बनवाए हैं दूसरे तरफ से अपने लोगों का घर बनवा कर फरजिवाड़ा कर केंदरिये जो फंड है उसका इस्तेमाल टीमसी यानि सरकार के अस्तर पर नहीं पाती के अस्तर पर टीमसी अपने फायदे के लिए कर रहे थी इसलिए ये फंड अभी फ्रिज किया गया है रोक दिया गया है दूसरे तरफ मनरेगा के तहत भी साहे 6,000 करोड का फंड रिलीज नहीं किया गया है ऐसा ममता बनर जी ने मांग की थी जब परधान मंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात हुई थी तो उन्होंने 18 योजनाओं की जो लिस्ट परधान मंत्री के सामने रखी थी जिसमें 1,968,000 रुपे रिलीज करने थे उसमें भी मनरेगा की बात की गई थी कि मनरेगा के मजदूरों को मजदूरी देने के लिए उनके पास पैसे नहीं है उस समय भी पीम ने कहा था कि आपके पास ब्रस्टाचार के लिए पैसे हैं आपके पास सिक्छा कि एक नहीं कम से कम 10 से 15 ऐसे बड़े बड़े घोटाले पश्ची मंगाल में है जिसकी CBI और ED जांच कर रही है और इसके लिए पैसे हो जाते हैं लेकिन मजदूरों के देने के लिए पैसे किंदर सरकार से चाहिए इसकी भी जांच होगी और जिन्यून जो मनरेगा डिरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत ही पैसे जारी किये जाएंगे इसलिए किंदर सरकार से बड़ी उमीदें न करें किंदर सरकार आपको पैसा दे और आप उसका इस्तेमाल T.M.C. के लिए अपने नेताओं के लिए और भरस्टाचार में बंदरबाट के लिए करें ये सारी इस्थितियां ऐसी हो गई जिससे मम्ता बनर जी बॉखला गई है उनके पास फंड नहीं है पैसे नहीं है और किंदर सरकार के उपर ठीकरा फोड़ रही है क्योंकि किंदर सरकार के पैसे का इस्तेमाल ही वो अपने नाम के लिए कर रहे थी किंदर सरकार के पैसे ज सुमिंदू अधिकारी ने एक चिठी लिखकर वित्मंत्री निर्मडा सितरमन को भी कहा था कि केंद्र सरकार पैसे देने से पहले यह सोच ले कि उस पैसे का इस्तेमाल कैसे होता है। जब तक पश्चिम बंगाल में टीमसी की सरकार में भरस्ताचार इतनी बढ़ी रहेगी जब तक टीमसी यह तै नहीं कर लेगा ममता बनर जी अपने भरस्त नेताओं को बर्खास नहीं करेगी मंत्रियों को और विधायकों को निर्देश नहीं देंगी तब तक केंद्र सरकार से पैसा भेजने का कोई तुक नहीं बनता है क्योंकि ये पैसे वहां जाएंगे और इन ही लोगों के बीच बट कर रह जाएंगे ना लोगों का काम होगा और नहीं वहां पर विकास होगा इसलिए किंद्र सरकार इस बार बिलकुल एक्षन मोड में है कि पहले आप भरस्टा चार पर लगाम लगाओ पहले इन योजनाओं में जो पैसे भेजे जा रहे हैं उसका हिसाब दो इसके बाद ही आपको पैसे दिये जाएंगे तो इसी तरह कि खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे जब तक कर लिए बने रह रही है irsin और देते रही है मेंसा योग ता कि इस झाल झाल